आइए दोस्तों, हम तीन इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड स्टॉक्स का डिस्कशन करते हैं, PNC INFRATECH, डीएलएफ और शोभा। तो इन तीनों ही स्टॉक्स में आजकल काफी अच्छी रैली आई है, तो हम देखेंगे मार्केट में क्या न्यूज चल रही है और चार्ट के माध्यम से इनका एनालिसिस करेंगे। चर्चा शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप उसे जरूर ज्वाइन करिए। वहां पर हम एडवांस्ड एनालिसिस के बाद कॉल्स देते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं है, हमारे वीडियोस केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। आप अपने एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करिएगा। आइए दोस्तों, अब हम PNC INFRATECH से शुरुआत करते हैं। तो आज दोस्तों आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने कहा है, इसको ग्लैडिएटर स्टॉक दिया है और कहा है कि ये बहुत जल्दी आपकी अच्छी राइज दिखा सकता है, क्योंकि इसने मेजर हाइज जो था दो सौ अट्ठाईस और दो सौ नवासी, तो ये सारे अपने मेजर हाइज जो थे सबको तोड़ता जा रहा है और फंडामेंटली भी स्टॉक बढ़िया है। रिजल्ट्स भी इसके ठीक ठाक आए थे। अगर मैं लेटेस्ट टारगेट की बात करूं तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने इसे तीन सौ पचासी का टारगेट दिया है और यहां अभी ये तीन सौ पचास के पास है। ये स्टॉक ने देखिए तीन सौ अट्ठाईस रुपीस के ऊपर बढ़िया ब्रेकआउट दिया था। और अगर आप यहाँ पे ये वाली एक मैं ट्रेंड लाइन बनाता हूं, अगर आप इसको भी फॉलो करने की कोशिश करेंगे तो भी यहाँ पे देखिए जो इसका तीन सौ तैंतालीस, तो इसने इसके ऊपर भी आज ब्रेकआउट दे दिया है। तो ये स्टॉक आप कह सकते हैं कि एक तरह से अनचार्टेड टेरिटरी में जा रहा है। तो अब इसमें तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर तक के टारगेट्स तो हमें इजीली मिल सकते हैं देखने को। आपको दोस्तों अगर स्टॉप लॉस रखना है, छोटा सा स्टॉप लॉस मेंटेन करिएगा तीन सौ पैंतीस का, और टारगेट तीन सौ साठ, तीन सौ अस्सी और चार सौ तक हम एम करके चल सकते हैं। वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक चल रही है। शोभा की मैं बात करूं दोस्तों तो एंजल ब्रोकिंग ने इन्हें सेवन सेवेंटी रुपीज का टारगेट दिया है और इसमें भी रिसेंट में ही आप इनकी राइज देखिए, क्या गजब की राइज हुई है। अगर मैं छोटा चार्ट खोलूं थोड़ा तो यहाँ पे देखिए गिरा था जब सारे स्मॉल कैप्स और मिड कैप्स गिरे थे, और उसके बाद देखिए छह सौ पांच सौ चौसठ रुपए से सात सौ बाईस रुपए तक कुछ ही दिनों में ये पहुंच गया है। गजब ही रैली दिखाई है इसने पिछले तीन चार दिनों में। यहाँ देखिए एक दो तीन लगातार पांच बढ़िया ग्रीन कैंडल्स दिखाई है, ठीक ठाक वॉल्यूम्स भी रही है और सिक्स सेवेंटी फाइव के ऊपर तो इसने आज बढ़िया ब्रेकआउट एकदम दिया है। अब इस स्टॉक में हम क्या करें दोस्तों, अगर मैं इसका एक बार फाइव ईयर का चार्ट भी देखूं तो यहाँ पे देखिए अपने फाइव ईयर जो इसका है वो भी सात सौ के आसपास इसका हाई था। तो जब तक ये स्टॉक मेरा सात सौ के आसपास है तब तक कोई टेंशन नहीं है। तो आप सिक्स नाइंटी का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए और टारगेट इसमें आठ सौ रुपए तक भी हमें देखने को मिल सकते हैं, या सेवन सेवेंटी के टारगेट को आप लेके चल सकते हैं, जो कि एंजल ब्रोकिंग ने कहा है। डीएलएफ को दोस्तों आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने आज तीन सौ चालीस रुपए का टारगेट दिया है, जो कि इसका रिसेंट का हाई भी रहा है। और अगर आप देखेंगे तो डीएलएफ स्टॉक क्यों भागा है कुछ दिनों से, क्योंकि क्रिसिल ने इनकी रेटिंग जो है वो रीअसाइन कर दी है। क्योंकि यहाँ पे देखिए on D L F Cyber City developers rupees one thousand crore के इन्होंने जो एनसीबीज इशू किए थे उसके बेसिस पे।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये स्टॉक का रिसेंट में तीन सौ साठ का हाई है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, इसको तीन सौ तीस के आसपास ये एरिया है, काफी स्ट्रॉन्ग इसके लिए आप कह सकते हैं रेजिस्टेंस जोन था। अब यहाँ पे देखिए इसने ब्रेकआउट दिया है, तो जब तक ये स्टॉक इस एरिया के ऊपर है तीन सौ पच्चीस के ऊपर कोई इशू नहीं है, तो आप तीन सौ बीस, तीन सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए। पहला टारगेट होगा हमारा तीन सौ साठ, अगर इसको तोड़ा उसने तो फिर चार सौ तक भी ये स्टॉक जा सकता है। आप अगर इसका फाइव ईयर का चार्ट देखेंगे तो ये देखेंगे ये स्टॉक अपने पिछले फाइव ईयर के कंपैरिजन में अभी बहुत अच्छी रैली ही दिखा रहा है। तो ये थी दोस्तों मेरी एनालिसिस। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, हमारा मोटिवेशन बनेगा। आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम, ट्विटर, फेसबुक पे ट्रेडिंग बुल्स के नाम से हमारा पेज है। आपके मन में जो भी विचार हो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम जल्द से जल्द उसमें रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।